खबर है मुंबई के गोरेगांव के पूर्व इलाके की, जहां एक सफाई महिला कर्मी से झांसे में लेकर कई बार यौन शोषण किया गया। आपको बता दें कि इस मामले में दिंडोशी पुलिस ने आरोपी गया प्रसाद को उसके कांदिवली चारकोप स्थित घर से गिरफ्तार किया है। दरअसल महिला सफाई कर्मी का यह आरोप है कि उसके काम की रिपोर्ट खराब करने की धमकी देकर कथित मुकदमा गया प्रसाद पिछले चार सालों से उसके साथ जबरन शारीरिक संबंध बना रहा था और विरोध करने पर उसका अश्लील वीडियो सार्वजनिक करने की धमकी भी दे रहा था। यहां तक कि महिला सफाई कर्मी के साथ बिताए गए अतरंग पलों के उसने फोटो भी बना लिए थे, जिसे वायरल करने की धमकी वह पीड़ित महिला को दे रहा था। और हाल ही में महिला सफाई कर्मी की शादी हुई, लेकिन इसके बाद भी कथित आरोपी का ब्लैकमेलिंग का सिलसिला बदस्तूर जारी रहा। पीड़ित महिला पर दबाव बनाते हुए आरोपी गया प्रसाद श्रीवास ने उससे यहां तक कह दिया कि वो अपने पति को छोड़ दे, वरना वो उसके सरकारी कामकाज की रिपोर्ट को खराब कर देगा। लेकिन कहते हैं ना, जो पानी सर के ऊपर चला जाता है तो सारी सच्चाई खुद ब खुद आपके सामने आ जाती है। उसी तर्ज पर महिला के सब्र का जब बांध टूटा तो उसने दिंडोशी पुलिस स्टेशन का रुख किया और वहां मौजूद ड्यूटी पर अफसर से उसने अपनी आपबीती सुनाई। पीड़ित महिला सफाई करने की शिकायत के के आधार पर पुलिस ने आईपीसी की धारा 376, 328, तीन सौ चौवन, 504 और 506 समेत आईटी एक्ट की धारा सड़सठ के तहत उसे गिरफ्तार कर लिया। कथित बलात्कारी गया प्रसाद की गिरफ्तारी से सरकारी महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। सूत्रों की यदि माने तो आरोपी गया प्रसाद ने पीड़ित महिला को कभी शिरडी ले जाकर तो कभी ठाणे के गोड़ घोड़बंदर रोड ले जाकर उससे कई बार अपनी हवस का शिकार बनाया। फिलहाल वो जा पहुंचा है हवालात, जहां पुलिस लगातार कर रही है उससे पूछताछ।
ये आरोपी BMC संतोष नगर में कनिष्ठ अधीक्षक ये पद पे काम कर रहा था। उनके अंडर में एक लड़की काम करती थी। तो 2015 से लेके 2018 तक का ये मामला है। 2015 में उसने वो लड़की को चाय में कुछ नशीले दवाई वगैरह उसमें मिला दी थी और उसके साथ बदतमीजी की थी। वो जब सोई हुए थे तो उसके बाद भी वो उसके पीछे जबरन पीछे लगा था। 2016 में वो उसको शिरडी लेके गया और वहाँ पे उसने उसके साथ रेप किया और उसको बार बार ये धमकी देता था कि मैंने तुम्हारी वीडियो क्लिप्स निकाली है, अगर तुम शारीरिक संबंध बनाओगे तो फिर मैं आगे कुछ नहीं करूँगा और तुम्हारा रिकॉर्ड वगैरह ख़राब नहीं करूँगा। ये धमकी दे के उसने उसके साथ बार बार उसके साथ रेप किया। तो वो लड़की ने जो कंप्लेंट दिया, वो कंप्लेंट के आधार पर हमने दिंडोशी पुलिस स्टेशन में गुना रजिस्टर किया।